हाँ तो dear students and dear people, how are you? I am going talk about a class 11 physics mathematical tools O R calculus. तो कैलकुलस में हमने आपको तीन पार्ट दिया। कितने पार्ट दिया? तीन, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड। तीनों पार्ट में हमने डिफ्रेंशिएशन के सारे फार्मूले बताया जो आपके फिजिक्स में यूज होते हैं, और उस सारे फार्मूले पर एक एक करके हमने एग्जाम्पल बताया। एक एक नहीं, एक फार्मूले पर हमने दो चार पाँच हमने एग्जाम्पल बताते हुए डिफ्रेंशिएशन को पार्ट थर्ड तक हमने क्या किया, द एंड किया। अब कैलकुलस में पार्ट फोर आपका है क्या, इंटीग्रेशन। यानी फिजिक्स में जो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स बोले तो यानी कैलकुलस से जितने फार्मूले बनते हैं ना, उस फार्मूले पर सारे एग्जाम्पल कराते हुए हम इसको द एंड करेंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि basic integration for all physics, यानी बेसिक टॉप बेसिक से लेकर चलेंगे। तो पहला टर्म ये है कि इंटीग्रेशन क्या क्या बोलेंगे। इंटीग्रेशन एक तरह से क्या है, डिफ्रेंशिएशन का जस्ट अपोजिट है, यानी रिवर्स प्रोसेस है। क्या है? रिवर्स प्रोसेस। जैसे अभी मैं बताता हूं, जैसे सपोज दैट आपको नाइन्थ में मैंने बताया था कि किसी वेलोसिटी टाइम वर्सेस का हम स्लोप निकालते थे तो क्या मिलता था, acceleration. Displacement time versus graph का स्लोप निकालते हैं तो क्या मिलता है, वेलोसिटी। एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया निकालते हैं तो क्या मिलता है, velocity. Velocity time versus graph का हम एरिया निकालते हैं तो डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट मिलता है। सेम यहाँ पर भी एक ट्रिक बनता है। ट्रिक आपका ये है कि जब आप ध्यान दीजिए, ट्रिक ये है कि जब आप डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट को एक बार डिफ्रेंशिएट कर रहे थे तो क्या मिल रहा था, वेलोसिटी। और वेलोसिटी को एक बार और डिफ्रेंशिएट कर रहे थे तो क्या मिल रहा था हम लोगों को पार्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड में, एक्सेलरेशन मिल रहा था। अब देखिए, अगर एक्सेलरेशन दिया हो, वेलोसिटी अगर पूछता हो तो क्या करेंगे, इंटीग्रेशन। यानी अगर इसका एक्सेलरेशन का इंटीग्रेशन कर देते हैं आप तो क्या मिल जाएगा, वेलोसिटी। वेलोसिटी को अगर आप इंटीग्रेशन कर देते हैं तो क्या मिल जाएगा आपको, डिस्प्लेसमेंट मिल जाएगा। जैसे मैं समझाता हूँ, एक एक बात, एक एक पॉइंट आपको मैं समझा दूंगा, ध्यान समझिए। जैसे डिस्प्लेसमेंट क्या बोले, डिस्प्लेसमेंट दिया हो और वेलोसिटी क्या करना था आपको, सपोज दैट फाइंड करना है। तो हम क्या कर रहे थे, जैसे suppose that displacement S is equal to यहाँ पर क्या लिखा, टी का पावर हमने थ्री लिखा। अब देखिए ये डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट को किसे हम प्रदर्शित कर रहे हैं, किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो यस से। अब इसको क्या करना है, फाइंड करना है वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट दिया है और क्या फाइंड करना है वेलोसिटी। तो इसको एक बार हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा, वेलोसिटी मिलेगा। यानी हम लिख सकते हैं यहाँ पर v is equal to D S upon क्या लिख सकते हैं, डी टी। अब देखिए d upon D T, S की वैल्यू क्या था, टी का पावर थ्री था। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, जो पावर था उसे कोफिशिएंट करेंगे और पावर में से क्या करेंगे, माइनस वन कर देंगे, यानी ये आपको आ जाएगा थ्री टी का स्क्वायर। देखिए ये डिस्प्लेसमेंट दिया था, वेलोसिटी हमने क्या किया, फाइंड किया। अब ध्यान से समझिए, वेलोसिटी दिया हो v is equal to क्या दिया हो, वेलोसिटी दिया हो आपका t का पावर फोर प्लस टी, ये वेलोसिटी दिया है। हमको चाहिए डिस्प्लेसमेंट, हमको क्या चाहिए, डिस्प्लेसमेंट। तो हमको डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना है। तो अभी हमने ट्रिक क्या बताया, वेलोसिटी दिया हो डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना हो तो हम वेलोसिटी को इंटीग्रेशन कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, डिस्प्लेसमेंट। कैसे मिलेगा ध्यान समझिए। यहाँ पर हमने लिखा v is equal to क्या होता है, D S upon D T होता है आपका। तो D S is equal to क्या हो जाएगा, v into D T हो जाएगा। अब इसको बोथ साइड इंटीग्रेशन कर दें, कोई दिक्कत, दोनों तरफ ना हमने शंकर भगवान को बुलाकर दोनों तरफ शंकर भगवान से मल्टीप्लाई कर दिया भोले बाबा से, ठीक। यानी इसको सिंबल को हम लोग बोलते हैं इंटीग्रेशन। अब ध्यान से समझिए, पढ़ाया तो बहुत कुछ गया है आपको, और लोग बहुत लोग आपको पढ़ाए होंगे Differential Integration physics में अपने अपने चैनल पर, थोड़ा मेरा भी देखिए, है ना, क्या जलवा है। तो डिस्प्लेसमेंट को डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो वेलोसिटी मिल रहा है, और वेलोसिटी को इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। अब ध्यान दीजिए समझिए, इसको सब कुछ बताऊंगा। वेलोसिटी की वैल्यू क्या है, टी का पावर फोर प्लस टी है कि नहीं, बताइए, टी का पावर फोर प्लस टी है कि नहीं है। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, ध्यान दीजिए, डिस्प्लेसमेंट को एक बार डिफरेंस इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, एस। आप ध्यान समझ, बताऊंगा सब कुछ बताऊंगा। तो भी की वैल्यू क्या है, टी का power four plus T into क्या मिला, डी टी मिला। यहाँ पर हम लगा दिए इंटीग्रेशन। अब ध्यान समझिए, इंटीग्रेशन ऑफ टी का power four into D T plus integration of T into क्या हमने लिखा, डी टी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ एक फार्मूला लगता है, फार्मूला क्या है ध्यान समझिए, इंटीग्रेशन x का power n into d x क्या हो जाएगा, x का power n plus one upon n plus one हो जाएगा। तो टी का पावर फोर है तो चार में एक जोड़ेंगे तो क्या आएगा, सब पाँच ना आएगा, अपान यहाँ पर भी क्या हो गया पाँच, प्लस इसका पावर कुछ नहीं है, टी का पावर तो क्या है आपके पास वन है, तो लिखेंगे टी का square upon two plus C लगा देंगे। तो ये क्या मिला हमको, डिस्प्लेसमेंट मिला। क्या मिला यहाँ पर हमको, डिस्प्लेसमेंट मिला। ठीक, जैसे हमने क्या किया, डिस्प्लेसमेंट से वेलोसिटी में लाना है तो हमने क्या कर दिया बताइए, डिफ्रेंशिएट कर दिया। हमने क्या किया, डिफ्रेंशिएट किया। आज जब हमको वेलोसिटी से डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना है, वेलोसिटी से क्या फाइंड करना है, डिस्प्लेसमेंट, तो हमने क्या कर दिया बताइए, इंटीग्रेशन कर दिया। क्या कर दिया, इंटीग्रेशन कर दिया। ये आपका डिफरेंस है, ये आपका क्या है, डिफरेंस है। तो मैं दोनों फार्मूले को, इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन, दोनों फार्मूले को यहाँ पर क्या डिफरेंस बताते हुए हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। फिजिक्स में बहुत ज़बरदस्त इसका यूज है, इसके बिना फिजिक्स कहीं ना तो कहीं आपको क्या लगा देगा, टांग लगा देगा, कहीं कहीं कर मार देगा, जैसे है ना, मार थोड़ी मार थोड़ी मार थोड़ी, दौड़ते दौड़ते जाएगा। वो खेलते हैं ना आप, क्या बोला जाता है, चकई, उसमें क्या करेगा, मार थोड़ी नहीं मार देते हैं, पैर से मार देते हैं, मर जाता है वो, ठीक। आइए तो हम इसको लेकर चलते हैं। देखिए कैसे इसका एक एक फार्मूले के साथ हम एग्जाम्पल को प्रैक्टिस कराते हुए आपको लेके चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलिए, और कोई भी लेक्चर आप देखते हैं मेरे प्रिय दोस्तों एवं छात्रों, तो अच्छा लगता है तो थोड़ा सा कमेंट और लाइक करना न भूलें, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने डिप्रिसिएशन के लिए एक सिंबल लगाया है जिसको बोल रहे हैं जय भोले जय भोले, यानी शंकर भगवान के गले में क्या होता है, सांप होता है कि नहीं होता है, तो उसको हम बोलते हैं जय भोले। और इंटीग्रेशन, उसी का सिंबल क्या है, इंटीग्रेशन। अब ये जो इंटीग्रेशन है, यहाँ पर अगर लिमिट नहीं लगाए अपर या लोअर, तो ऐसे सिंबल को आप क्या बोलेंगे, इनडिफिनाइट इंटीग्रेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इनडिफिनाइट इंटीग्रेशन बोलते हैं। अब पहला फार्मूला ध्यान से समझिए, पहला फार्मूला हम यहाँ लिखते हैं, पहला फार्मूला, तो पहला फार्मूला इंटीग्रेशन का और पहला फार्मूला डिफरेंशिएशन का। डिफरेंशिएशन में पहला फार्मूला बताया गया d upon d x into constant, into constant, यानी किसी कांस्टेंट का आप डिफरेंशिएट करते थे तो क्या आता था, जीरो आता था। क्या आता था, जीरो आता था। क्या आता था, जीरो। अब ध्यान समझिए, और जैसे d upon d x into x into, यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, x। अब ध्यान समझिए, यहाँ पर, यहाँ पर पावर नहीं है, यहाँ पर कुछ नहीं है, तो कितना पावर है, वन। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप एन लगा दिए, तो यहाँ पर क्या हो गया, d अपान डी एक्स, यहाँ पावर एन है, तो इसका डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला क्या आता था, जो पावर था उसे आप करते थे कोफिशिएंट, यानी हो गया एन, फिर एक्स का पावर एन माइनस क्या करते थे, वन करते थे। ये दूसरा फॉर्मूला था डिफरेंशिएशन का। सेम इसी दूसरे फॉर्मूले से हम एक फार्मूला यहाँ पर लेके चलते हैं। आइए देखिए, integration of x का पावर नॉट कुछ नहीं है मतलब, ठीक ना, इंटू क्या है डी एक्स। यहाँ पर देखिए इसको क्या करना है, integration करना है। क्या करना है, integration करना है। तो integration करना है तो यहाँ पर x का पावर जीरो है, क्या है, x का पावर जीरो। अच्छा, यहाँ पर x का पावर n ले लें आप, क्या ले लें, x का पावर n। तो integration ऑफ x का power n into d x, क्या करेंगे, x का power n plus one upon n plus one, ठीक है, ये फर्स्ट फार्मूला है। x का पावर हमने क्या लिखा, n plus one upon n plus one, यानी जो पावर है उसमें प्लस वन कर रहे हैं, और divide by power plus one. और डिफ्रेंशिएशन में क्या था, जो पावर था पहले उसको आगे ले जाकर कोफिशिएंट करते थे, फिर पावर में से माइनस वन क्या करते थे, तो सब्ट्रैक्शन करते थे। क्या करते थे, तो सब्ट्रैक्शन करते थे। तो ये बेसिक फार्मूला हुआ। क्या हुआ, बेसिक फार्मूला हुआ। दूसरी बात ध्यान से समझिए, दूसरी फार्मूला यहाँ पर जैसे integration ऑफ यही है, इसी से रिलेटेड है, x का पावर हमने क्या लिखा, नॉट इंटू क्या लिख दिया, डी एक्स। अब ध्यान समझिए, यहाँ पर जो पावर है उसमें आपको वन जोड़ना है, क्या है, पावर में वन क्या है, जोड़ना है, अपन पावर में वन क्या कर रहा है, जोड़ना है, ठीक, पावर में वन क्या करना है, जोड़ना है। ऑप्शन से यहाँ पर क्या है, इनडिफाइनाइट integration है, तो यहाँ प्लस कांस्टेंट लगा देंगे, क्योंकि इसके बाद कुछ नहीं है तो जीरो है। आई डिफ्रेंशिएशन में जीरो कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो जीरो आता है, आई integration में जीरो का integration करते हैं तो कहाँ आता है, कांस्टेंट आता है। तो यहाँ पर भी क्या लगा देंगे, प्लस सी, ठीक है। अब ध्यान से, ये दूसरा फार्मूला हो गया और पहला, ये बेसिक फार्मूले हैं। क्या है, बेसिक फार्मूले हैं। जैसे आप एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, यहाँ डिफ्रेंशिएशन हो गया, उधर क्या हो गया, integration. अब इस पर कुछ एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, ठीक, ध्यान दीजिए। जैसे पहला एग्जाम्पल हमने क्या किया कि integration ऑफ एक्स का पावर वन इंटू क्या लिख दिया, d x, first example, first example, ठीक। तो integration ऑफ एक्स का power one into d x is equal to, जो पावर है उसमें क्या करना है, वन जोड़ना है, अपन पावर में क्या करना है, वन जोड़ना है, यानी ये हो जाएगा एक्स का स्क्वायर बाई टू। अच्छा, सी भी लगा सकते हैं, plus c is equal to x का power two upon two plus क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। पहला एग्जाम्पल। दूसरा एग्जाम्पल आप समझें, सेकेंड, integration ऑफ एक्स का पावर टू इंटू क्या हो गया, डी एक्स। अब ध्यान समझिए, तो जो पावर है उसमें वन जोड़ना है, अपन पावर प्लस वन प्लस क्या हो जाएगा, सी, यानी एक्स का पावर थ्री अपन क्या मिल गया थ्री प्लस क्या हो गया सी। ये सब एग्जाम्पल हैं, किस पर, आपके पहले और दूसरे पर। अब थर्ड देखिए, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स का पावर फाइव इंटू क्या है डी एक्स। हमने बार बार बोला कि इंटीग्रेशन में क्या करना है आपको, जो पावर है ना उसमें वन जोड़कर आप फिर बटा का सिंबल लगाइए, अपान पावर प्लस वन कर दीजिए। डिफ्रेंशिएशन में हम क्या करते थे, जो पावर था उसको पहले कोफिशिएंट करते थे, फिर पावर में से माइनस वन सब्सट्रैक्शन करते थे। याद रहेगा, याद तो आपको करना ही पड़ेगा किसी भी हालत में, याद करिए प्लस साथ साथ प्रैक्टिस कीजिए। और physics केमिस्ट्री मैथ मेरे प्रिय छात्रों एवं दोस्तों, कभी भी बिना पेन कॉपी का पढ़ने पर दिमाग में जल्दी घुसता नहीं है सरवा। आइए आगे बढ़िए। तो जो पावर है उसे हम क्या कर रहे हैं, बार बार पावर में प्लस वन जोड़ दे रहे हैं, अपन पावर प्लस वन जोड़कर प्लस ये क्या कर देंगे, सी लगा देंगे, यानी कांस्टेंट लगा देंगे। यानी ये आएगा कितना, एक्स का power six upon six plus constant. समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं ना। अब जैसे मान लीजिए ये थर्ड हो गया, एक और देखिए fourth, integration of root x into क्या है डी एक्स। तो इसको से घबराइए मत, रूट एक्स को आप लिख सकते हैं वन बाई टू, क्या लिख सकते हैं वन बाई टू। तो इंटीग्रेशन ऑफ एक्स का power one by two into क्या हो जाएगा डी एक्स। अब देखिए वन बाई टू में प्लस वन जोड़ दो और नीचे वाला बाटा का सिंबल लगा कर वन प्लस वन बाई टू में भी प्लस वन क्या कर दो, जोड़ दो मेरे बाबू भैया। तो ये हो जाएगा एक्स का power one by two plus one upon one by two plus one plus, इसके बाद कुछ नहीं है, जीरो है, तो जीरो का इंटीग्रेशन कांस्टेंट होता है, तो यहाँ लगा दिया हमने क्या सी। अब टू वन जा टू और वन थ्री, यानी एक्स का पावर थ्री बाई क्या मिला टू, और यहाँ टू वन जा टू प्लस वन यानी थ्री बाई टू, तो ये यहाँ पर हो गया थ्री, या टू कहाँ चला जाएगा ऊपर, प्लस क्या हो गया सी हो गया। तो ये एग्जाम्पल रहे हैं, ठीक है, क्या है सब एग्जाम्पल हैं। एक और एग्जाम्पल देखिए, तो फोर एग्जाम्पल कितना हो गए फोर, एक ये रूट वाला बता दिया। अब एक आप लेते हैं फिफ्थ, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स का पावर माइनस सेवन इंटू क्या लिखा डी एक्स। अब देखिए पावर में प्लस वन जोड़ना है तो minus seven plus one x का पावर कितना हो जाएगा, minus seven plus one x का पावर माइनस सिक्स हो जाएगा। तो एक्स का power minus six upon minus seven plus one minus six हो जाएगा, ठीक। आ इंटू प्लस क्या आ जाएगा तो कांस्टेंट हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा तो कांस्टेंट। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस एक्स का power minus six upon six plus c, ठीक है।
तो इस तरह से आप जो भी घबराइए मत, देखिए घबराइए मत, बिल्कुल घबराना नहीं है इस टॉपिक से, आपको बिल्कुल इजी है, साधारण वे में आप लेकर चलिए। पहले सोचेंगे अरे बाप रे बाप, तो समझ में नहीं आएगा। देखिए मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आप जैसे बहुत से बच्चे बायो के भी हैं, मैथ के भी हैं, तो मैथ वाले तो बच्चे ट्वेल्थ में जाकर कैलकुलस पढ़ेंगे, लेकिन अलेवेंथ में चाहे मैथ हो चाहे बायो हो, बायो के भी बच्चे क्या करें, तो इसलिए प्रैक्टिस कीजिए, आप अधिक से अधिक तैयारी कीजिए, ठीक है। ट्वेल्थ वाले तो पढ़ ही लेंगे कैलकुलस मैथ में जाकर ट्वेल्थ में, लेकिन तब तक आप अलेवेंथ की फिजिक्स पढ़ने के लिए आपको कैलकुलस पढ़ने की ज़रूरत बिल्कुल है, हंड्रेड परसेंट। अगर ये नहीं पढ़ते हैं तो आपको फिजिक्स के ड्राइवेशन में दिक्कत करेगा मेरे भाई बाबू भैया, ठीक है ना। आइए अब जैसे सपोर्ट that one upon x का स्क्वायर ले लीजिए, वन अपन एक्स का स्क्वायर इंटू डी एक्स, ये इंटीग्रेशन का सिंबल है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल देखिए ये वन अपन एक्स का पावर सेवन था और यहाँ वन अपन एक्स का पावर टू है, तो ऊपर ले जाएंगे तो माइनस टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। तो इसको हम लोग इंटीग्रेशन कर सकते हैं, एक्स का power minus two into d x, क्या हो जाएगा, एक्स का power minus two plus one minus one upon minus two plus one, तो ये भी क्या हो जाएगा माइनस वन, भाई माइनस टू प्लस वन तो माइनस वन, ठीक, plus minus minus plus minus minus, यानी एक्स इनवर्स प्लस सी, तो इसको आप लिख सकते हैं minus one upon x plus क्या लिख सकते हैं, सी लिख सकते हैं, minus one upon x plus c लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं, ध्यान दीजिए एक पॉइंट और बताते हैं। जैसे यहाँ पर एक टर्म आ रहा है कि इंटीग्रेशन करना क्या है, ध्यान से समझिए। जैसे यहाँ पर ये हमने फॉर्मूला बताया, ये वाला, तो यहाँ पर फॉर्मूला बताया तो ये क्या आएगा, ध्यान से समझिए, x का पावर नॉट प्लस वन यानी x one upon one plus क्या आ जाएगा सी, यानी ये x प्लस क्या हो जा रहा है सी, ध्यान समझिए। तो जैसे इंटीग्रेशन आप यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स लिखा गया है, क्या लिखा गया, integration of d x, integration of क्या लिखा है हमने, डी एक्स लिखा है, ठीक। तो इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स को समझिए, यहाँ पर हम क्या बता रहे हैं, दूसरा फार्मूला का यूज, ध्यान समझिए, यहाँ कुछ नहीं है, यानी x का पावर क्या है नॉट, तो x पावर नॉट इंटू क्या हमने लिख लिया डी एक्स, यानी ध्यान समझिए x का power naught plus one upon naught plus one, अब कुछ नहीं है तो क्या है कांस्टेंट, यानी यह क्या आ जाएगा x आ जाएगा। तो इस तरह से आप याद रखेंगे integration of d q is equal to क्या होगा q, integration of d s is equal to क्या हो सकता है s, integration of d t is equal to क्या होता है t, integration of d theta is equal to क्या लिख सकते हैं theta, integration of d w is equal to आप क्या लिख सकते हैं डब्ल्यू, ठीक है ना। याद रहेगा ना, याद रहेगा ना जिंदगी के लिए, बिल्कुल याद करना है।
समझ में बात आई? याद करना है, साथ साथ प्रैक्टिस करना है, ठीक है। एक दो बार वीडियो को बार बार रिवर्स करके देखेंगे समझ में आ जाएगा। तो हमने दो आपको फार्मूला बताया, अब तीसरा फार्मूला देखते हैं, थर्ड। ये मैं मिटा देता हूँ, वीडियो को पॉज करके आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, या वीडियो को पॉज करके नोट कर लें या स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। अब जैसा कि तीसरा फार्मूला, थर्ड फार्मूला, तो थर्ड फार्मूला बताने से पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, differentiation d upon d x, जैसे y इक्वल टू क्या दे दिया है, थ्री टी का स्क्वायर दे दिया है, तो हमने लिखा d upon d x, d y upon d x. चलिए यहाँ पर मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट दिया है, वेलोसिटी निकालना है तो लिखेंगे डी वाई अपान क्या लिखेंगे, डी टी। अब d upon d t, y की वैल्यू क्या है आपके पास, थ्री टी का स्क्वायर। तो करते क्या थे, ये कांस्टेंट को बाहर लेते थे आप और d upon d t into t का स्क्वायर। आप कैलकुलस का part first, part second, part third यानी डिफ्रेंशिएशन आप निश्चित देख लें। अगर नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट में चेक करके आप तीनों लेक्चर को देख लीजिए तो अच्छा होता आपको पार्ट फोर्थ के लिए। अब देखिए यहाँ पर ये थ्री जो, अब इसमें क्या करते थे, जो पावर था उसको कोफिशिएंट करते थे, d upon d x into x का पावर एन, यानी एन इंटू एक्स का पावर एन माइनस वन। तो जो पावर है आपका उसे कोफिशिएंट कर रहे हैं, यानी थ्री इंटू क्या हो जाएगा टू, और उसके बाद टू का पावर माइनस वन, तो थ्री टू जा कितना हो जाएगा सिक्स टी हो जाएगा। समझ रहे हैं ना। तो इसी तरह थर्ड लिखिए integration, थर्ड integration, ये किसका सिंबल है, integration का। आ, इसको यहाँ पर बोलेंगे लोअर लिमिट, यहाँ पर बोलेंगे अपर लिमिट। तो अगर यहाँ लोअर लिमिट अपर लिमिट नहीं दिया है ना, तो इसको आप क्या बोलेंगे बताइए, इनडिफाइनाइट integration बोलेंगे। इनडिफाइनाइट क्या बोलेंगे, integration बोलेंगे, ठीक है ना। तो अब ये सिंबल किसका है, भोले बाबा का, यानी integration का। किसका सिंबल है, integration का। तो जैसे यहाँ पर c इंटू एक्स का पावर एन इंटू क्या दिया है, डी एक्स, ठीक। तो बिल्कुल यहाँ पर कांस्टेंट को बाहर ले रहे थे, यहाँ पर भी कांस्टेंट टर्म को बाहर ले लेंगे, बाकी क्या करेंगे, integration ऑफ एक्स का power n into d x, यानी ये मिल जाएगा सी एक्स का power n plus one upon n plus one plus c, ये कांस्टेंट है। और यहाँ सी की जगह आपका इंटीग्रल नंबर है एक दो तीन चार बारह तेरह, ठीक है ना, एक दो तीन चार बारह तेरह, ठीक। अब हम लोग इस पर कुछ एग्जाम्पल करते हैं, क्या करते हैं, इस पर कुछ एग्जाम्पल करते हैं। इसे मैं मिटा देता हूं। देखिए आपको डिफ्रेंसिएशन और integration दोनों का डिफरेंस लेके चल रहा हूं, इसे थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। आइए आ, इस पर हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि फर्स्ट एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल मान लीजिए सपोज दैट integration का ये क्या है, सिंबल है, यहाँ पर दे दिया है सिक्स एक्स का पावर थ्री इंटू क्या है, डी एक्स है। अब इसको integration करना है, क्या करना है आपको, integration करना है। अच्छा डी एक्स क्या है यहाँ पर, डी एक्स जो है क्या है, किसी डिस्टेंस का मान लीजिए इनफाइनाइट स्मॉल एलिमेंट या इनफाइनाइट स्मॉल डिस्टेंस की क्या है वो वैल्यू है, ठीक है। तो ये इतना की वैल्यू अगर पता हो और यहाँ से यहाँ तक आपको फाइंड करना हो तो क्या करेंगे, यानी छोटे से बड़ा करना हो वहाँ integration करेंगे, और जहाँ बड़ा से छोटा करना हो वहाँ पर क्या करेंगे, छोटे से जहाँ बड़ा करना है वहाँ पर क्या करेंगे, छोटे से बड़ा करना है तो integration करेंगे, और जहाँ बड़ा से छोटा करना हो वहाँ पर क्या करेंगे आप, डिफ्रेंशिएशन करेंगे। दूसरी बात यह है कि integration क्या है आपको समझ में आ रहा होगा। Integration जो है कि just opposite process of differentiation, यानी integration is reverse process of a differentiation, reverse process of differentiation. जैसे देखिए उसमें क्या होता था, माइनस होता था, इसमें क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है, ठीक है। तो अब आप देखते हैं एग्जाम्पल फर्स्ट में। अब क्या हमने बताया, हमने बताया कि जो वैल्यू, हमने क्या बताया कि जो वैल्यू कांस्टेंट है उसको बाहर लेंगे और integration का सिंबल लगा कर एक्स का पावर थ्री इंटू क्या करेंगे, डी एक्स करेंगे। अब यहाँ पर पहला वाला फॉर्मूला आप लगाएंगे, क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स पावर में प्लस वन जोड़िए कितना आ जाएगा फोर, अपान पावर में प्लस वन जोड़ेंगे कितना आ जाएगा फोर इंटू क्या हो गया, इंटू डी एक्स प्लस सी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस सी हो जाएगा। तो ये आपके पास क्या रहा, फर्स्ट एग्जाम्पल रहा। इसको आप कटा भी सकते हैं, क्या करेंगे, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, तो क्या आएगा आपका, आएगा थ्री एक्स का power four divide by two plus C. ये पहला एग्जाम्पल रहा। दूसरा एग्जाम्पल आप क्या देख सकते हैं, जैसे दूसरा एग्जाम्पल integration, ये किसका सिंबल है, integration का, फोर एक्स स्क्वायर, क्या लिखा हमने, four x square, four x square plus two x square plus क्या है, एक्स इंटू क्या है यहाँ पर, डी एक्स है, ठीक है। अब इसको डिफरेंट integration करना है इनको डी एक्स के रिस्पेक्ट में, तो क्या करेंगे, ध्यान से कांस्टेंट टर्म को कांस्टेंट रहने दें, x square integration of x square into क्या लिखेंगे, डी एक्स लिखेंगे, तो ये हो जाएगा एक्स का पावर टू और वन थ्री अपान थ्री प्लस यहाँ पर देखिए टू पावर में कितना जोड़ेंगे, वन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री अपान कितना हो गया three plus x square upon two, power यहाँ पर क्या है एक्स का वन है, वन में वन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा डी। जैसे मान लीजिए इसको मैं इधर बताता हूँ, जैसे इसको आप कैसे लिखेंगे, four into integration of x का स्क्वायर इंटू डी एक्स लिखेंगे, फिर लगाएंगे plus two into integration x का पावर Two into d x plus integration of x into क्या हो जाएगा डी एक्स। अब देखिए ये फोर हो गया, एक्स का power two plus one upon two plus one plus two x का power two plus one upon two plus one plus x का पावर वन प्लस वन, कुछ नहीं है तो वन है, upon one plus one plus क्या आ जाएगा सी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर इंटू एक्स का power three upon three plus two into x का power three upon three plus x square upon two plus c. तो इस तरह से हम तो मैं यहाँ पर आपको एक ही लाइन में प्रूफ करा दिया, सॉल्व कर दिया, लेकिन इसको तोड़ कर भी आप समझ सकते हैं। जब पूरा प्रैक्टिस हो जाएगा तो आप भी एक लाइन में क्या कर सकते हैं, तो कर सकते हैं। ठीक है, आइए, ज़बरदस्त कंसेप्ट है। तो ये आपके पास दूसरा क्या रहा, एग्जाम्पल रहा इन तीनों फार्मूले से रिलेटेड। ठीक है, तीनों फार्मूले से रिलेटेड। अब आप बिल्कुल अब घबराए ना, अब थोड़ा सा हम आपको लेकर चलते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन पर। किस पर लेकर चलते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन के फार्मूले पर। ठीक है, तो ध्यान दीजिए ट्रिग्नोमेट्रिकल फार्मूला यानी integration of trigonometrical function, trigonometrical function, integration of trigonometrical function. जैसे पहला आपने फार्मूला डिफरेंशिएशन में पढ़ा था, पहला फार्मूला कि d upon d x into sine x, तो इसका डिफरेंशिएशन में साइन एक्स का क्या होता था, कास एक्स होता था। साइन एक्स का क्या होता था, कास। अब यहाँ पर देखें integration of sine x into क्या लिखा हमने, डी एक्स लिखा। Integration of sine x into क्या लिखा, डी एक्स। तो साइन एक्स का यहाँ पर हो जा रहा है माइनस क्या हो जाएगा, कास एक्स प्लस सी। देखिए साइन का होता था कास डिफ्रेंशिएशन में, लेकिन integration में साइन का हो रहा है माइनस कास, यानी इसमें पॉजिटिव तो इसमें क्या हो, निगेटिव। डिफ्रेंशिएशन में पॉजिटिव तो integration में क्या है, निगेटिव। डिफ्रेंशिएशन में पॉजिटिव तो integration में क्या है, निगेटिव। इसलिए बार बार मैं बोल रहा हूं कि integration is reverse process of differentiation, integration is just opposite process of differentiation. जैसे मान लीजिए लेंस ले लीजिए, लेंस में ये वाला लेंस क्या करता है, किसी लाइट को कन्वर्ज कर देता है, और ये वाला लेंस क्या करता है, दोनों तो लेंस हैं, ये क्या करता है, लाइट को डाइवर्ज कर देता है। लाइट को क्या कर देता है, डाइवर्ज कर देता है। कनकेव लेंस कन्वेक्स लेंस पढ़े होंगे आप टेंथ में, ठीक है, सेम उसी तरह है integration just opposite process of differentiation. तो डिफ्रेंशिएशन में ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन के फार्मूले हमने बताया, तो यहाँ पर भी तो बनता है integration के, integration में भी ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन के फार्मूला आपको समझ में आया। अब दूसरा फार्मूला देखिए, दूसरा फार्मूला डिफ्रेंशिएशन, में क्या बताया गया था कि कास एक्स, कास एक्स का क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। जब कास का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस साइन एक्स मिलेगा। क्या मिलेगा, माइनस साइन मिलेगा। इसका मतलब इसका जस्ट अपोजिट क्या है, इंटीग्रेशन ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन का फॉर्मूला है। यानी यहाँ पर दूसरा integration of cos x, integration of cos x into
Plus sine x plus c हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Plus sine x plus c हो जाएगा।
आप ध्यान समझिए, डिफ्रेंशिएशन में तीसरा फार्मूला, हमने डिफ्रेंशिएशन में तीसरा फार्मूला क्या बताया था कि d upon d x, d upon d x log base e into x, log base e into x का डिफ्रेंशिएशन करते थे तो क्या आता था, वन अपान एक्स आता था, वन अपान एक्स आता था। तो इसका मतलब वन अपान एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, log base e into x मिलेगा। तो थर्ड फार्मूला हो गया आपके पास, इंटीग्रेशन ऑफ लॉग क्या हो जाएगा, log base e into x into d x. यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन अपान एक्स, या यहाँ पर इंटीग्रेशन करते हैं किसका, integration of one upon x into d x, ये हो जाएगा log base e into x. यानी वन अपान एक्स का डिफ्रेंशिएशन की इंटीग्रेशन किया तो लॉग बेस ई इंटू क्या मिला आपको, एक्स मिला। ठीक है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा टाइम टेकिंग लग रहा है। अरे भैया बाबू मेरे, मैं यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन को थोड़ा सा डिफरेंट आपको अंतर बताते हुए लेके चल रहा है, तो टाइम सीधी सी बात लगेगा, तो घबराए मत। आगे देखिए क्या होता है। ठीक है, तो d upon d x into log base e into x, one upon क्या हो गया, एक्स हो गया। यानी लाग का वन अपान एक्स, तो वन अपान एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, log base e into x मिलेगा। ठीक ठीक, और एक फॉर्मूला आप और देखिए, integration differentiation, differentiation of d x exponential e R into x, ये क्या है, एक्सपोनेंशियल, यानी d upon d x, exponential का डिफ्रेंशिएट करते थे तो क्या मिलता था, एक्सपोनेंशियल। सेम यही एक फॉर्मूला सेम है, बाकी कहीं आपका सेम नहीं है। यानी इंटीग्रेशन में भी ई का power x into d x, यानी एक्सपोनेंशियल का एक्सपोनेंशियल होता है। क्या होता है, एक्सपोनेंशियल का क्या होता है, एक्सपोनेंशियल। तो डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन में कौन ऐसे फार्मूले हैं कि जो दोनों का फार्मूला क्या होता है, सेम होता है। तो डिफ्रेंशिएशन में एक्सपोनेंशियल का डिफ्रेंशिएट करते तो एक्सपोनेंशियल आता था, तो इंटीग्रेशन में भी एक्सपोनेंशियल का इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्सपोनेंशियल ही आएगा। याद रहेगा ना, दिमाग में बैठा रहेगा ना। आइए ठीक, अब ध्यान समझिए एक और फार्मूला, ठीक, यहाँ पर देख लेते हैं, चार हो गया इसका, पांचवा फार्मूला देखिए, फिफ्थ नंबर, ठीक है ना।
सब अभी इस पर यूज कराऊंगा, एग्जाम्पल बताऊंगा हर एक फार्मूले को आपको एग्जाम्पल के साथ स्टेप बाय स्टेप यानी इन सीक्वेंस। देखिए मेरे डियर स्टूडेंट्स, physics आपका सीक्वेंस मांगता है। physics क्या मांगता है? आपका सीक्वेंस मांगता है। आप अगर सीक्वेंस में है तो physics आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। ठीक, जैसा कि हमने चार फार्मूला integration का बताया और डिफ्रेंशिएशन से आपको डिफरेंट करके यानी अंतर देते हुए आपको हमने बात समझाया कि नहीं समझाया बताइए। तो ये एक लाइक तो जरूर बनता है मेरे प्रिय दोस्तों, जरूर तुरंत लाइक करें नीचे जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के ऊपर, ठीक है ना, लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ हमारे लेक्चर को शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। और थोड़ा बहुत अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि देखिए मेरे प्रिय छात्रों, सब्सक्राइब करने से कुछ होता नहीं है, केवल एक प्रकार का क्या होता है, टीचर को एक मोटिवेशन मिलता है। क्या मिलता है? मोटिवेशन मिलता है कि मेरे मेरे को चाहने वाले कितने हैं, मेरे को चाहने वाले कितने हैं। बात समझ रहे हैं ना आप। आइए सिक्स पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट देखते हैं। तो फिफ्थ पॉइंट में कास एक्स ले लीजिए, जैसे डिफ्रेंसिएशन में d upon d x into cos नहीं, कास का तो मैं बताया हूँ, कोसेक एक्स ले लीजिए, कोसेक एक्स। तो देखिए कोसेक एक्स का क्या होता था, माइनस कोसेक एक्स होता था, minus cosec cosec x into cot x into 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 minus cosec x cosec x into cot x आता था। तो अब integration में क्या होगा, integration में cosec x into cot x ले लेते हैं। integration में cosec x into cot x, ठीक, माइनस यहाँ पर है। अब देखिए इसका हम लोग integration कर रहे हैं, इसका क्या करेंगे integration, तो आएगा minus cosec x minus cosec x into cosec x minus cosec x plus into नहीं, प्लस क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। तो ये आपके क्या रहे, फार्मूले रहे, क्या रहे, फार्मूले रहे। तो इस सारे फार्मूले को हम आपको एग्जाम्पल के साथ बताएंगे, थोड़ा सा सब्र रखिए। अब हम लोग आते हैं थोड़ा सा इसी में सबका यूज है, इसी में टर्म लेकर आते हैं। अगला नेक्स्ट क्या है आपके पास, डिफाइनाइट, डिफाइनाइट integration. क्या है, डिफाइनाइट, फाइनाइट integration, integration. तो डिफाइनाइट integration, डिफाइनाइट integration कहते किसको हैं? देखिए ये जो सिंबल है ना, ये तो क्या है, integration है, लेकिन इसको हम बोले थे कि इसमें ना लोअर कुछ है ना अपर है, बेस में भी कुछ नहीं है और अपर में भी कुछ नहीं है। तो ऐसा अगर integration है तो इसको हम बोलते थे, क्या बोलते थे बताइए, क्या बोलते थे, इनडिफाइनाइट इंटीग्रेशन, अगर यहाँ पर लोअर में ए लग जाए, अपर में क्या लग जाए बी, ए बी की जगह पर थीटा वन थीटा टू भी लग सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर फंक्शन ऑफ एक्स इंटू क्या है d x, function of x into क्या है डी एक्स। अब इसको जब आप इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पर फंक्शन ऑफ एक्स और यहाँ पर बड़ा वाला ब्रैकेट लगाएंगे, बड़ा वाला बक्सा लगाकर रखेंगे और यहाँ पर लिखेंगे ए और यहाँ पर लिखेंगे क्या बी, ये फार्मूला है। तो यहाँ पर अब क्या हो जाएगा, अपर लिमिट एक्स की जगह पर क्या करेंगे बी और फिर माइनस लगाकर एफ एक्स के जगह पर क्या लिख देंगे ए, यानी अपर लिमिट माइनस क्या हो जा रहा है लोअर लिमिट। तो हमने एक बात बताया कि अगर यहाँ पर बेस लोअर बेस में और अपर बेस अपर में, यानी lower limit upper limit, lower integration of lower limit and upper limit, तो इसको हम ऐसा अगर इंटीग्रेशन में लोअर लिमिट और अपर लिमिट दिया है तो उसे हम क्या बोलेंगे डिफाइनाइट इंटीग्रेशन बोलेंगे। अगर ये नहीं दिया है तो उसे हम इनडिफाइनाइट इंटीग्रेशन बोलेंगे। तो अब इस पर थोड़ा सा एग्जाम्पल हम बताते हैं इस टर्म पर, ठीक है। ये आपका फार्मूला है, क्या है फार्मूला है, याद रखिएगा। तो पहला हम एक एग्जाम्पल बताते हैं। सपोज that आपका दिया क्या है, integration of lower limit two upper limit four और एक्स इंटू क्या दे दिया है डी एक्स, इसको इंटीग्रेशन करना है। इसको क्या करना है आपको, तो इंटीग्रेशन करना है। तो ठीक आप पहले फार्मूला को यूज कीजिए पहले, तो एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पावर कुछ नहीं है तो कितना है वन, तो क्या लिखेंगे एक्स का power one plus one upon one plus one plus क्या हो जाएगा, कुछ नहीं है तो कांस्टेंट हो जाएगा। अब ध्यान समझिए कांस्टेंट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर अच्छा एक बात और समझिए, जब डिफाइनाइट इंटीग्रेशन होगा तो यहाँ सी आप नहीं लगाएंगे, ठीक है। एक बात सुन लीजिए आप कि जब लिमिट दिया हो तो इसको क्या बोलते हैं लिमिट, जब लिमिट दिया हो लोअर लिमिट और अपर लिमिट, जहां लिमिट दिया हो वहां सी आप नहीं लगाएंगे, वहां पर सी नहीं लगाएंगे, यानी डिफाइनाइट इंटीग्रेशन में सी नहीं लगाएंगे, इनडिफाइनाइट इंटीग्रेशन में आप सी लगाएंगे, ठीक। तो अब देखिए यहाँ पर क्या लेंगे, बड़ा वाला बक्सा लगाएंगे, यहाँ लोअर में लिखेंगे टू, अपर में लिखेंगे फोर। आप ध्यान से समझिए एक्स का पावर क्या हो गया टू, अपन कितना हो गया टू, यहाँ lower limit two, upper limit क्या हो गया फोर। अब ध्यान समझिए यहाँ पर टर्म आया upper limit minus lower limit, तो एक्स के जगह पर क्या रखेंगे फोर, फोर का पावर टू अपन क्या आ जाएगा टू माइनस एक्स का पावर टू है और फिर इसका माइनस लगाएंगे तो ये टू लगाएंगे, यानी टू का पावर टू अपन क्या कर देंगे टू, तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन हो जाएगा और टू इंटू टू फोर हो जाएगा, और ये टू क्या हो जाएगा कॉमन, तो सोलह में से चार घटेगा तो बारह है ना बचेगा, तो ये हो जाएगा बारह यानी ट्वेल्व अपन टू, और टू से बारह को कटाएंगे ना तो कितना बच जाएगा छः बार जाएगा, यानी सिक्स आएगा। तो आंसर कितना मिला दो छक्का बारह, ये छः आंसर मिला। समझ में आया ना।
समझ में आया कि नहीं आया बताइए। दूसरा एग्जाम्पल समझिए, दूसरा एग्जाम्पल समझिए, जबरदस्त कॉन्सेप्ट है। दूसरा एग्जाम्पल समझिए, हमने यहाँ पर इंटीग्रेशन लिख दिया, लोअर लिमिट ले लिया टू, अपर लिमिट ले लिया क्या थ्री। यहाँ पर x का पावर टू है, x का पावर टू इंटू डी एक्स। अब इसको करना है इंटीग्रेशन, तो फार्मूला यूज कीजिए, x का पावर, पावर में प्लस वन जोड़ रहे हैं और फिर पावर में प्लस वन जोड़ रहे हैं। जहाँ पर लिमिट दिया हो ना वहाँ पर c नहीं लगाएंगे, ठीक है ना। और यहाँ बड़ा वाला बक्सा लगाएंगे, ठीक ना, बड़ा वाला बक्सा लगाएंगे। और बक्से की चाहत अभी मत कीजिए, वो भी मिलेगा बड़ा वाला बक्सा आपको। तो टू और वन कितना हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर भी कितना हो जाएगा थ्री। ये लोअर लिमिट टू हो गया, अपर लिमिट क्या हो गया आपका थ्री हो गया। अब कुछ नहीं करना है, इसके बाद upper limit minus lower limit, तो थ्री का power three upon three minus two का पावर थ्री अपान क्या लिख दिया आपने टू। अब तीन को तीन बार मल्टीप्लाई करो, three into three into three, three three जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी, सेवन अपन कितना हो गया थ्री, और टू टू जा फोर, टू जा एट, एट अपन कितना आ गया टू आया। समझ रहे हैं ना आप, समझ रहे हैं ना आप, नहीं समझ रहे। ये टू है तो टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तीन बार है ना, कितने बार है तीन बार है, समझिए जरा सा, ठीक। यहाँ x का पावर टू है, x का पावर क्या है आपके पास टू है। तो अब देखिए यहाँ पर इसको आप सॉल्व भी कर सकते हैं, ये टू फोर जा कितना जाएगा एट, दो चौको आठ, और इसको नौ थ्री सत्ताईस, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो नौ में से चार घटाओगे तो पाँच ही ना आएगा, पाँच चार नौ होता है, ठीक ना। तो ये रहा एग्जाम्पल डिफाइनाइट इंटीग्रेशन पर, किस पर रहा डिफाइनाइट इंटीग्रेशन पर। तो आप इसको ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल समझिए, ठीक है, ये फार्मूला तो आप नोट कर ही लीजिए कहीं ना तो कहीं। आइए नेक्स्ट समझिए, देखिए अब जैसा कि इसका हम थोड़ा यूज कराते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन के फार्मूले पर लेकर चलते हैं। जैसा कि दिया है इंटीग्रेशन, लोअर लिमिट ले लेते हैं वन, चलिए टू ले लेता हूँ टू, और यहाँ पर क्या हो गया फाइव। तो integration of lower limit two and upper limit क्या है फाइव, और हमने लिया one upon x into d x. तो ध्यान समझिए, वन अपान एक्स का हम इंटीग्रेशन करते हैं तो क्या आता है log base e into x आता है। तो इसको इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा लाग बेस ई इंटू क्या आ जाएगा एक्स। अब यहाँ पर आप क्या लगाएंगे, lower limit two, upper limit क्या है फाइव, इसको ऐसे ऐसे लिखिए। चलिए lower limit two, upper limit क्या हो गया फाइव। अब कंसेप्ट क्या है, upper limit minus lower limit, तो लिखेंगे लाग बेस ई, एक्स के जगह पर लिखेंगे five minus log base e, x के जगह पर क्या लिखेंगे टू। इसको ऐसे भी आप लिख सकते हैं log base e five by two. ठीक है, समझ में आया। तो हमने थर्ड का एग्जाम्पल आपको बता दिया। अब हम लेके चलते हैं फर्स्ट का भी एग्जाम्पल बता देते हैं आपको। यह है सपोर्ट दैट। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं। नेक्स्ट, जैसे यहाँ पर इंटीग्रेशन लगाया, lower limit zero, upper limit pi ले लिया, मतलब थीटा वन और थीटा टू हो गया। यहाँ पर है क्या, sine x into d x. अब साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कास एक्स होता है। लेकिन यहाँ पर देखिए कांस्टेंट लगाए तो ये इनडिफाइनाइट इंटीग्रेशन है, आ, यहाँ पर लिमिट लग गया है तो क्या है, डिफाइनाइट इंटीग्रेशन है। ठीक है ना। तो अब यहाँ पर साइन का क्या होगा, साइन का हो जाएगा माइनस कास, साइन का क्या हो जाएगा माइनस कास, साइन का क्या हो जाएगा minus cos x, minus cos x, plus c नहीं लगाना है, प्लस सी आपको नहीं लगाना है, तो ये हो जाएगा minus cos x. Lower limit zero, upper limit क्या हो गया पाई हो गया, फाई नहीं पाई हो गया। ठीक, अब कंसेप्ट है upper limit minus lower limit, ध्यान समझिएगा, तो माइनस यहाँ रहने दीजिए, इसको हटा दीजिए। ठीक, अब कास एक्स, एक्स के जगह पर लिख देंगे cos pi minus, upper limit minus क्या होता है लोअर लिमिट, तो माइनस अब क्या लिखेंगे एक्स के जगह पर cos zero degree, cos zero degree. अब ध्यान समझ लीजिए, कास जीरो डिग्री वन और कास वन हंड्रेड एट्टी डिग्री कितना होता है माइनस वन होता है। Cos one hundred degree equal to क्या होता है माइनस वन होता है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस ये कास पाई तो माइनस वन हो जाएगा, और माइनस कास जीरो वन हो जाएगा। अब ध्यान समझिए, इस माइनस या माइनस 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 टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा। अब माइनस टू और माइनस प्लस टू ना हो जाएगा, कितना हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसका भी यूज कर सकते हैं और इसका भी। एक्सपोनेंशियल का तो कोई वेरी इजी है, वेरी सिंपल है। एक्सपोनेंशियल का तो आपका एक्सपोनेंशियल ही होता है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए इट्स ओके, बाय।